नमस्कार, स्वागत आप सभी दर्शकों का आपके अपने कर्मा आयरवेदा के यूट्यूब चैनल पर और हमेशा की तरह मैं हूँ आपके साथ रमन शर्मा अगर आप किड्नी की किसी भी प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं किड्नी डाइट से रिलेटिड कोई भी ऐडवाईज लेना चाते हैं साथी डायलसे से छुटकारा पाना चाते हैं तो आप परिशान ना हूँ और आज ही कर्मा आयरवेदा में संपर्क करें आज का हमारा टॉपिक है कि जी एफर क्या है और ये किड्नी से कैसे जुड़ा हुआ है सबसे पहले बात करते हैं जी एफर यानि की ग्लोमेरोलर फिल्ट्रेशन रेट यह पता लगाने के लिए होता है कि हमारी किड्नी कितनी अच्छी तरह से काम कर रही है यह खास तोर पर डायबर्टीज और ब्लड प्रेशर की वज़ा से होने वाले नुकसान को बताती है जी एफर टेस्ट आपके ब्लड में क्रेटिनिन के लेवल को बताता है और ये जी एफर यानि एस्टिमेटिड ग्लोमेरोलर फिल्ट्रेशन रेट जो की ब्लड में एस्टिमेटिड रेट बताता है जबकि जी एफर एकदम एग्जेक्ट रेजल्ट देता है जी एफर का वैलू रेट जितना नीचे गिरता है किड्नी के खराब होने की सीरियसनेस उतनी ही बढ़ जाती है एक नॉर्मल जी एफर 90 तो 120 मिली लीटर पर मिनिट होता है लेकिन अगर आपका जी एफर 3 और 6 मंद से 60 से काम है तो इसका मतलब आपकी किड्नी सही से काम नहीं कर रही है साथी आपका जी एफर 15 से नीचे है तब आप किड्नी फेलियर के सिचुएशन में आ जाते हैं इसलिए जी एफर टेस्ट करवाना जरूरी होता है अब बात करते हैं कम ग्लोमेरोलर फिल्टरेशन रेट होने के क्या कारण है वैसे कम glomerular filtration rate के कई कारण हो सकते हैं जैसे की फरस्ट है high blood pressure और kidney में swelling होना सेकेंड है kidney में पत्री होना थर्ड है kidney से जोड़ी autoimmune बिमारी जैसे की good posture syndrome और लास्ट है लंबे समय तक असर करने वाली या चलने वाली दवाईया यदि आपका EGFR 60 से कम है तो जल्दी अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपका पहला EGFR टेस्ट था तो आपको कुछ महीनों में फिर से टेस्ट करवाने के जरूरत हो सकती है इसमें डॉक्टर यह देखना चाहेगा कि आपका EGFR 3 महीने में या उससे अधिक 60 से कम है या नहीं इसलिए आप अपने डॉक्टर से पूछें कि आपको दोबारा टेस्ट कब करवाना है अब हम आपको कुछ ऐसे नैचरल तरीके बताएंगे जिने फॉलो करके पेशेंट अपने ग्लोमे रूलर फिल्टरेशन रेट को इंक्रीज कर सकते हैं पहला है कम नमक और सोडियम युक्त भोजन का सेवन करें क्योंकि यह आपको तंद्रुस रखेगा और ब्लेट प्रेशर के बिमारी होने से भी बचाएगा दूसरा है regular exercise करें जिससे आपका वजन भी control में रहेगा और आप healthy बने रहेंगे यही नहीं यह आपकी kidney problem से भी बचाती है और glomerular filtration rate को increase करने में भी help करती है तीसरा है आप vegetable के 7 को बढ़ाएं इसमें आपको ध्यान रखना होगा कि आप dairy product का 7 ना करें और नहीं red meat का 7 करें क्योंकि इनमें high protein होता है जो कि आपके kidney पर pressure डाल सकता है और last time smoking ना करें क्योंकि आपकी body में जहरीले प्रदार्थ के amount को increase कर देता है यही जहरीले प्रदार्थ आपके kidney में जाते हैं जिससे आपके kidney खराब होने का खत्रा बढ़ जाता है और यही नहीं इससे आपका GFR भी खट जाएगा साथे कुछ बातों का ध्यान रखें जैसे की diabetes वर blood sugar को monitor करें जिससे blood में creatinine level 9 increase हो weight monitor करें इससे body healthy रहती है करें लिएον जाते हैं या kidney की किसी भी problem को face कर रहे तो आप करमा और वीडियो च लगी हो तो इससे लाइक करें और अगर यह जनकार हैं या यह को useful लगी तो दोस्तों हों आपने शेस्टारों के साथ इस वीडियो को शेयर करना ना बोलें साथ ही अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करना ना भूले जिससे आप इसी तरीके से किड्नी से रिलेटिर जानकारिया लेते रहें हमारा पता है हमारी इमेल आइडी है अधिक जानकारी के लिए आप हमारी विबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग आन भी कर सकते हैं हमारी गुखिकेशन आप हमारी विद में तरहें एम जिनान एफ हमा आप हमारी विबसाए़ हमारी आप भी कर सकते हैं क्रांटा शोबसाट बीदिकेशकेशन आपश्या बास